Good morning students. Wish you all a happy new year. I hope कि ये साल हम सबके लिए अच्छा रहेगा और आप सब फिर से स्कूल आओगे। एंड I hope कि आप सबने जो अभी एग्ज़ाम दिया है वो भी आपका अच्छा गया है। एग्ज़ाम आपने अच्छे से दिया है एग्ज़ाम को। तो चलिए एग्ज़ाम के बाद हम फिर से अपना पढ़ाई को शुरू करते हैं। So today we will learn conversion of metric units of weight. तो यहाँ हम वेट में KG to gram and gram to KG convert करना सीखेंगे। तो पहले हम केजी टू ग्राम कन्वर्ट करना सीखेंगे। तो यहाँ देखिए, to convert KG to gram we multiply by thousand. जब हमें केजी से ग्राम में चेंज करना है, कन्वर्ट करना है, तो हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि वन K G is equal to thousand gram, one K G में थाउजेंड ग्राम होते हैं। और यहाँ देखिए केजी एंड ग्राम, वेट में केजी बड़ा होता है और ग्राम छोटा होता है। जब हमें बड़े से छोटे में कन्वर्ट करना होता है तो हम मल्टीप्लाई करते हैं, और यहाँ हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि one K G is equal to thousand gram, इसलिए हम यहाँ पे थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, अब हम इससे रिलेटेड यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स को सॉल्व करेंगे। Express the following in grams. हमें यहाँ पे केजी से ग्राम में कन्वर्ट करना है, तो केजी से ग्राम में करना है तो हमें क्या करना है, थाउजेंड से मल्टीप्लाई। यहाँ पे हम वही करेंगे। फर्स्ट है नाइन के जी इंटू ग्राम। नाइन के जी को हमें ग्राम में चेंज करना है, कैसे करेंगे? We know that, पहले हम इस तरीके से लिख लेंगे, one K G is equal to thousand gram. हमें नाइन के जी को चेंज करना है, nine K G is equal to nine into thousand gram is equal to nine. अब हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना आता है। नाइन वन ज़ा नाइन, थ्री ज़ीरो है, वन टू थ्री ज़ीरो, ये हो गया नाइन थाउजेंड ग्राम। ठीक है, हमने ग्राम में चेंज किया तो वो ग्राम हम यूनिट लिखेंगे। ओके, नाइन के जी चेंज हो गया नाइन थाउजेंड ग्राम में। नेक्स्ट है थ्री के जी four hundred twenty three gram into gram. हमें यहाँ पे थ्री के जी को चेंज करना है ग्राम में। ठीक है, तो यहाँ देखिए ये जो फोर हंड्रेड ट्वेंटी थ्री ग्राम है ये पहले से ग्राम में है, तो इसे हम चेंज नहीं करेंगे, इसे सिर्फ हम क्या करेंगे, लास्ट में ऐड कर देंगे। हम सिर्फ इसे थ्री के जी को हम चेंज करेंगे ग्राम में। तो यहाँ हम करेंगे we know that one K G is equal to thousand gram, so three K G is equal to three into thousand gram.
Three into thousand, three thousand, three thousand gram, है ना। थ्री वन ज़ा थ्री एंड थ्री ज़ीरो। अब ये हो गया थ्री के जी चेंज हो गया थ्री थाउजेंड ग्राम में। अब हमें क्या करना है, फोर हंड्रेड ट्वेंटी थ्री ग्राम को ऐड करना है, plus four hundred twenty three gram. Zero plus three, three, two, four and three. तो ये चेंज हो गया, क्या आया answer, three thousand four hundred twenty three gram. Okay, तो हमने इसे ऐड किया तो हमारा ये आंसर आ गया। Next is question number C, seventy four K G seventy nine gram into gram. तो हमें यहाँ पे सेवेंटी फोर के जी को चेंज करना है ग्राम में, और ये जो सेवेंटी नाइन ग्राम है ये पहले से ग्राम में है तो इसे हम चेंज नहीं करेंगे क्योंकि ये पहले से ग्राम है, इसे सिर्फ हम ऐड कर देंगे लास्ट में, जैसे हमने यहाँ किया। ओके, तो हम यहाँ पे करेंगे we know that one K G is equal to thousand gram, seventy four K G is equal to seventy four into thousand gram. इसे हम चेंज करेंगे, सेवेंटी फोर वन ज़ा seventy four and three zero three zero. तो ये चेंज हो गया सेवेंटी फोर थाउजेंड ग्राम में, सेवेंटी फोर के जी चेंज हो गया सेवेंटी फोर थाउजेंड ग्राम में। अब हमें क्या करना है, ये सेवेंटी नाइन ग्राम को ऐड कर देना है यहाँ, plus seventy nine gram. Zero plus nine nine seven zero four and seven. तो ये हमने चेंज किया, ये हमारा चेंज हो गया seventy four thousand seventy nine gram में। ठीक है, इसे हमने चेंज किया तो हमारा चेंज हो गया seventy four thousand seventy nine gram. Okay, अब हम ग्राम से केजी में कन्वर्ट करना सीखेंगे। ओके, यहाँ है to convert gram to KG we divide by thousand. तो जब हमें ग्राम से केजी में कन्वर्ट करना है तो हम डिवाइड करेंगे थाउजेंड से। यहाँ इनका रिलेशन क्या है, thousand gram is equal to one K G. जैसे मैंने अभी बताया था relation, one K G is equal to thousand gram, तो उसका अपोजिट है thousand gram is equal to one K G. Okay, तो यहाँ देखिए के जी और ग्राम है, के जी बड़ा होता है वेट में और ग्राम छोटा। तो यहाँ देखिए हम जब छोटे से बड़े में चेंज करेंगे तो हम डिवाइड करेंगे। ओके, और हमने उस समय के जी टू ग्राम किया, बड़े से छोटे में किया तो हमने किया मल्टीप्लाई। अब यहाँ छोटे से बड़े में कर रहे हैं हम तो डिवाइड करेंगे थाउजेंड से। ओके, अब हम इससे रिलेटेड यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स को सॉल्व करेंगे। Express the following in K G and grams.
फर्स्ट है six thousand gram into K G हमें सिक्स थाउज़ेंड ग्राम को के जी में कन्वर्ट करना है। तो यहाँ देखिए ग्राम टू के जी करेंगे तो डिवाइड करेंगे थाउज़ेंड से तो वही करेंगे। करेंगे we know that one thousand gram is equal to one K G six thousand gram is equal to six thousand divided by one thousand gram. तो हमें यहाँ पे डिवाइड करना है। तो हम कैसे डिवाइड करेंगे? यहाँ देखिए, इसका एक ज़ीरो और ये एक ज़ीरो कट हुआ, यहाँ पे भी दूसरा ज़ीरो भी कट हुआ, यहाँ पे भी ये भी ज़ीरो कट हो गया। तो जितने भी थ्री ज़ीरो यहाँ थे, थ्री ज़ीरो कट हो गया। अब यहाँ पे बचा सिक्स डिवाइडेड बाई वन, ठीक है? तो किसी भी नंबर को हम वन से डिवाइड करते हैं तो हमारा वही नंबर आता है। डिवीजन का प्रॉपर्टी आप जानते हो। तो यहाँ पे हम सिक्स को डिवाइड कर रहे हैं वन से, तो वही नंबर आएगा। तो क्या आएगा? सिक्स। ये किसमें कन्वर्ट हो गया? केजी में। तुम्हारा आंसर आया सिक्स के जी। सिक्स थाउजेंड ग्राम हमने चेंज किया, केजी में कन्वर्ट किया तो सिक्स के जी में कन्वर्ट हो गया। Next is B, eighteen thousand two hundred eight gram into K G and gram. हमें यहाँ पे eighteen thousand two hundred eight gram को केजी में कन्वर्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी डिवाइड करेंगे थाउजेंड से, करेंगे we know that, इसी तरीके से हम लिखेंगे thousand gram is equal to one K G, so eighteen thousand two hundred eight gram is equal to eighteen thousand two hundred eight divided by thousand gram. तो यहाँ हम थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ मैंने आपको डिवाइड करना सिखाया है टेन हंड्रेड थाउजेंड से। तो यहाँ देखिए, यहाँ मैं आपको दो तरीके से दिखाऊंगी, एक शॉर्ट में डिवाइड करना और एक जैसे हम डिवाइड करते हैं वैसे। तो यहाँ देखिए, पहले थाउजेंड में कितने ज़ीरो हैं, वन टू थ्री ज़ीरो हैं, थ्री ज़ीरो हैं। तो यहाँ पे हम इस नंबर को हमें डिवाइड करना है, तो इस नंबर के वंस प्लेस से थ्री डिजिट को हम छोड़ देंगे, वो थ्री डिजिट हमारा ग्राम हो जाएगा और जो बचेगा वो हमारा केजी हो जाएगा। मीन्स जो हमारा जो हमारा बचेगा वो कोशेंट हो जाएगा डिवाइड होने के बाद, और जो थ्री डिजिट हमने वंस प्लेस से काउंट किया वो हमारा रिमाइंडर हो जाएगा। तो यहाँ देखिए वन टू थ्री ज़ीरो है, वन टू थ्री यहाँ पे आए वंस प्लेस से हमने काउंट किया तो टू हंड्रेड एट है, ये हमारा रिमाइंडर है, ठीक है, मीन्स ये ग्राम है, और एटीन जो बचा वो हमारा केजी है। तो आंसर है eighteen K G two hundred eight gram, ठीक है। तो ये हमने शॉर्ट में किया, ये ज़ीरो को काउंट करके। अब यहाँ पे जैसे हम काउंट डिवाइड करते वैसे करेंगे, थाउजेंड से डिवाइड करना है eighteen thousand two hundred eight gram को। कैसे करेंगे, थाउज़ेंड वन ज़ा थाउज़ेंड, पहले कट होगा, डिवाइड होगा, zero two eight minus zero eight, one minus one zero cross. अब यहाँ बचा एट हंड्रेड ट्वेंटी, यहाँ एट है, इसे हम नीचे लाएँगे और इसे बड़ा करेंगे तभी ये डिवाइड होगा। ये हो गया eight thousand two hundred eight. अब ये थाउजेंड हो सकता है तो थाउजेंड एट ज़ा eight thousand minus eight zero two minus zero two eight minus eight कुछ नहीं क्रॉस। तो ये हो गया हमारा रिमाइंडर टू हंड्रेड एट, क्योंकि ये छोटा हो गया थाउजेंड से, यहाँ कोई नंबर नहीं है जिसे नीचे ला और इसे बड़ा करें। ये टू हंड्रेड एट है, तो ये टू हंड्रेड एट क्या हो गया रिमाइंडर। तो जो रिमाइंडर होगा वो ग्राम हो जाएगा, छोटा यूनिट वेट का, और जो क्वोशंट आया वो केजी हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे भी देखिए मैंने वही किया है, एटीन के जी टू हंड्रेड एट ग्राम, है ना। तो मैंने जो शॉर्ट में बताया आप इसी तरीके से करोगे, क्योंकि ये टाइम टेकिंग है। जितना ज़ीरो है उतना आप काउंट करोगे, वंस प्लेस से उसे काउंट करोगे उतना डिजिट, और वो हमारा हो जाएगा रिमाइंडर, जो बचेगा quotient. Okay, next question number C, eight thousand six hundred nine gram into K G and gram. तो हमें यहाँ पे इसे चेंज करना है, यहाँ पे भी इसी तरीके से करेंगे। We know that one thousand gram is equal to one K G, eight thousand six hundred nine gram is equal to eight thousand six hundred nine divided by thousand gram. तो यहाँ पे हम शॉर्ट में करेंगे, थाउजेंड में कितने ज़ीरो हैं, one two three, three zero हैं। तो यहाँ पे हम वंस प्लेस से थ्री डिजिट काउंट करेंगे, वन टू थ्री, यहाँ आया सिक्स तक। ये सिक्स हंड्रेड नाइन जो है ये थ्री डिजिट, ये हमारा क्या हो जाएगा ग्राम मीन्स रिमाइंडर, और एट हो जाएगा क्वोशंट मीन्स केजी। आंसर होगा एट के जी सिक्स हंड्रेड नाइन ग्राम। ठीक है, ये मैंने आपको शॉर्ट में यहाँ बताया। अगर आप इस तरीके से भी करोगे लॉन्ग में डिवाइड तो आपका यही आएगा। Okay, so students I hope कि आपने ये कन्वर्जन सीखा है KG to gram and gram to KG. तो आप इसी तरीके से करोगे। जब केजी टू ग्राम करना है तो मल्टीप्लाई करोगे थाउजेंड से, और ग्राम टू केजी करना है तो डिवाइड करोगे थाउजेंड से। ओके, सो इससे रिलेटेड जो आपको होमवर्क मिलेगी आप उसे सॉल्व करेंगे। Thank you.